शिव बाबा याद है ना? इस दुख धाम को भूल जाना है यहां सब बच्चे नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार अपना अपना भाग्य लेने आए हैं तो बाब कहते हैं मीठे बच्चों विश्व की बादशाही तुम्हारी जागीर है तुम जितना पुरुशार्थ करेंगे उतना उच्पद पा और कोई को याद नहीं करेंगे तो फिर शांती धाम घर पहुँच हम उनको वेलकम रिसीव करेंगे बाप तो पंडा बन पतितों को पावन बना कर शांती धाम ले जाने आए हैं तुम्हें उनको याद कर अब फरिश्वा बनना है इतना समय देह अभीमान में रहने के अब देही अभीमानी बन तुम बाप को याद करो तो पाप कटते जाएंगे और लास्ट में बाबा ने कहा तुम बच्चे कहते थे कि बाबा आप आएंगे तो हम वारी जाएंगे तनमंधन सहित कुर्बान जाएंगे वासो में तुम एक बार कुर्बान जाते और बाप 21 बार वारी जाते हैं वारिस होना तो वारी जाना पड़े अंत में बाबा यही कहते मन मनाभव मध्याजीभव इसमें सब आ जाता है यह बहुत भारी खजाना है जिससे तुम्हारी जोली भर रही है और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से मुरली कहसार मीठे बच्चे बाप से होलसेल व्यापार करना सीखो होलसेल व्यापार है मन मनाभव अल्फ को याद करना और कराना बाकी सब हैं रिटेल प्रश्न बाप अपने घर में किन बच्चों की वेलकम करेंगे उत्तर जो बच्चे अच्छी रिती बाप की मत पर चलते हैं और कोई को भी याद नहीं करते हैं देहे सहित देह के सभी संबंधों से बुद्धी योग तोड एक की याद में रहते हैं ऐसे बच्चों को बाप अपने घर में रिसीव करेंगे बाप अभी बच्चों को गुल-गुल फूल बनाते हैं फिर फूल बच्चों की अपने घर में वेलकम करते हैं ओम शांती बच्चों को अपने बाप और शांती धाम सुख धाम की याद में बैठना है आत्मा को बाप को ही याद करना है इस दुखधाम को भूल जाना है बाप और बच्चों का यह है मीठा संबंद इतना मीठा संबंद और कोई बाप का होता ही नहीं संबंद एक होता है बाप से फिर टीचर और गुरू से होता है अभी यहां यह तीनों ही एक हैं यह भी बुद्धी में याद रहे खुशी की बात है न एक ही बाप मिला हुआ है जो बहुत सहज राश्सा बताते हैं बाप को शांती धाम और सुख धाम को याद करो इस दुख धाम को भूल जाओ घूमो फिरो लेकिन बुद्धी में यही याद रहे यहां तो कोई गोरक धंदा आदी नहीं है घर में बैठे हैं बाप सिर्फ तीन अक्षर याद करने को कहते हैं वसो में है एक अक्षर बाप को याद करो बाप को याद करने से सुख धाम और शांती धाम दोनों वर्ष से याद आ जाते हैं देने वाला तो बाप ही है याद करने से खुशी का पारा चड़ेगा तुम बच्चों की खुशी तो नामी ग्रामी है बच्चों की बुद्धी में है बाबा हमको घर में फिर वेलकम करेंगे रिसीव करेंगे प्रन्तु उनको जो अच्छी रिती बाप की मत पर चलेंगे और कोई को याद नहीं करेंगे देह सहित देह के सर्व संबंधों से बुद्धी योग तोड़ मामे कम याद करना है भक्ती मार्ग में तो तुमने बहुत सेवा की है प्रन्तु जाने का रास्था मिलता ही नहीं अभी बाप कितना सहज रास्था बताते हैं सिर्फ यह याद करो बाप बाप भी है शिक्षक भी है सृष्टी के आदी मध्य अंत का ग्यान सुनाते हैं जो और कोई समझा न सके बाप कहते हैं अब घर चलना है फिर पहले पहले सत्यूग में आएंगे इस छीची दुनिया से अब जाना है भल यहां बैठे हैं प्रन्तु यहां से अब गए की गए बाप भी खुश होते हैं तुम बच्चों ने बाप को इन्वाइट किया है बहुत समय से अब फिर बाप को रिसीव किया है बाप कहते हैं मैं तुमको गुलगुल बना कर फिर शांती धाम में रिसीव करूँगा फिर तुम नंबरवार चले जाएंगे कितना सहज है ऐसे बाप को भूलना नहीं है बात तो बहुत मीठी और सीधी है एक बात अल्फ को याद करो भल डिटेल में समझाते हैं फिर पिछाडी में कहते हैं अल्फ को याद करो दूसरा न कोई तुम जनम जनमांत्र के आशिक हो एक माशूक है तुम गाते आए हो बाबा आप आएंगे तो हम आपके ही बनेंगे अब वह आए हैं तो एक कही बनना चाहिए निश्चे बुद्धी विजयनती विजय पाएंगे रावन पर फिर आना है राम राजे में कल्प कल्प तुम रावन पर विजय पाते हो ब्रहमन बने और विजय पाई रावन पर राम राज्ये पर तुम्हारा हक है बाप को पहचाना और राम राज्ये पर हक हुआ बाकी पुरुशार्थ करना है उंच पद पाने का विजे माला में आना है बड़ी विजे माला है राजा बनेंगे तो सब कुछ मिलेगा दास दासियां सब नंबर वार बनते हैं सब एक जैसे नहीं बनते कोई तो बहुत नज्जीक रहते हैं जो राजा रानी खाते जो कुछ भंडारे में बनता वे सब दास दासियूं को मिलता है जिसको 36 प्रकार का भोजन कहा जाता है पदम पती भी राजाओं को कहा जाता है प्रजा को पदम पती नहीं कहेंगे भल वहाँ धन की परवाह नहीं रहती परंतु यह निशानी देवताओं की होती है जितना याद करेंगे उतना सुर्य वंशी में आएंगे नई दुनिया में आना है न, महराजा महरानी बनना है, बाप नौलेज देते हैं नर्से नारायन बनने की, जिसको राज योग कहा जाता है, बाकि भक्ती मारके शास्त्र भी सबसे जासी तुम ने पढ़े है, सबसे जासी भक्ती तुम बच्चों ने की है, अब बाप से आकर म ले हो बाप रास्ता तो बहुत सहज और सीधा बताते हैं कि बाप को याद खरो बाबा बच्चे बच्चे कह समझाते हैं बाप बच्चों पर वारी जाते हैं वारिस हैं तो वारी जाना पड़े तुमने भी कहा था बाबा आप आएंगे तो हम वारी जाएंगे तनमंधन सहित कुर्बान जाएंगे तुम एक बार कुर्बान जाते हो बाबा 21 बार जाएंगे बाबा बच्चों को याद भी दिलाते हैं समझ सकते हैं सब बच्चे नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार अपना-पना भाग्य लेने आए हैं बाब कहते हैं मीठे बच्चों विश्व की बादशाही हमारी जागीर है अब जितना पुरुशार्थ तुम कर लो जितना पुरुशार्थ करेंगे उतना उच्च पद पाएंगे नंबर वन सो लास्ट नंबर में है नंबर वन में फिर जरूर जाएंगे सारा मदार पुरुशार्थ पर है बाप बच्चों को घर ले जाने आए है अब अपने को आत्मा समझ बाप को याद करेंगे तो पाप कटते जाएंगे वह है काम अगनी यह है योग अगनी काम अगनी में जलते जलते तुम काले हो गए हो बिलकुल खाक हो पड़े हो अब मैं आकर तुमको जगाता हूं तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने की युक्ती बताता हूं बिलकुल सिंपल मैं आता हूं इतना समय देह अभीमान में रहने कारण तुम उल्टा लटक पड़े थे अब देही अभीमानी बन बाप को याद करो घर जाना है बाप लेने के लिए आया है तुमने निमंत्रन दिया और बाप आये है पतितों को पावन बना कर पंडा बन ले जाएंगे सब आत्माओं को आत्मा को ही यात्रा पर जाना है तुम हो पांडव संप्रदाएं, पांडवों का राज्य नहीं था, कौरवों का राज्य था, यहां तो अभी राजाई भी खतम हो गई है, अभी भारत का कितना बुरा हाल हो गया है, तुम पूझे विश्व के मालिक थे, अब पुजारी बने हो, तो विश्व का मालिक कोई भी नहीं, विश्व के मालिक सिर्फ देवी देवता ही बनते हैं, यह लोग कहते हैं विश्व में शान्ती हो, तुम पूझो विश्व में शान्ती किसको कहते हैं, विश्व में शान्ती कब होई है, वर्ड की हिस्ट्री जोगराफी रिपीट होती रहती है, चक्र फिरता र विश्व में शांती तो स्वर्ग में थी जिसको paradise कहते हैं क्रिश्चन लोग कहते हैं बरोबर क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले paradise था उन्हों की ना पारस बुध्धी बनती है ना फिर पत्थर बुध्धी बनती है भारत वासी पारस बुध्धी और पत्थर बुध्धी बनते हैं, न्यू वर्ड को हैविन कहा जाता, पुरानी को तो हैविन नहीं कहेंगे बच्चों को बाप ने हैल और हैविन का राज समझाया है, यह है रीटेल, होलसेल में तो सिर्फ एक अक्षर कहते हैं मामे कम याद करो बाप से ही बेहद का वर्षा मिलता है, यह भी पुरानी बात है, पाँच हजार वर्ष पहले भारत में स्वर्ग था, बाप बच्चों को सच्ची सच्ची कहानी बताते हैं, सत्य नारैन की कथा, तीजरी की कथा, अमर कथा, मश्हूर हैं, तुमको भी तीसरा नेत्र ग्यान समझाई जाती है, रिटेल और होलसेल होता है न, इतना ग्यान सुनाते हैं, जो सागर को शाही बनाओ, तो भी अंतना आए, यह हुआ रिटेल, होलसेल में सिर्फ कहते हैं, मन मनाभव, अक्षर ही एक है, उसका अर्थ भी तुम समझ से हो, और कोई बता न सके, बाप ने कोई संस्कृत में ग्यान नहीं दिया है, वे तो जैसा राजा है, वे अपनी भाशा चलाते हैं, अपनी भाशा तो एक हिंदी ही होगी, फिर संस्कृत क्यों सीखने चाहिए, कितना पैसा खर्ज करते हैं, तुम्हारे पास कोई भी आये, उनको बोलो बाप कहते हैं, मुझे याद करो तो शांती धाम सुख धाम का वर्षा मिलेगा यह समझना हो तो बैट कर समझो, बाकी हमारे पास और कोई बात नहीं है, बाप अल्फ ही समझाते हैं अल्फ से ही वर्षा मिलता है बाप को याद करो तो पाप नाश हो फिर पवित्रबंद शांती धाम में चले जाएंगे कहते भी हैं शांती देवा बाप ही शांती के सागर हैं, तो उनको ही याद करते हैं, बाप जो स्वर्ग सापन करते हैं वह तो यहां ही होता है सुक्षम वतन में कुछ भी है नहीं ये तो साक्षतकार की बाते हैं ऐसा फरिस्था बनना है बनना यहां ही है फरिस्था बनकर फिर घर चले जाएंगी राजधानी का वड़सा बाप से मिलता है शांती और सुक दोनों वड़से मिलते हैं बाप के सिवाए और कोई को सागर कह नहीं सकते बाप जो ग्यान का सागर है वही सर्व की सदगती करते हैं बाप पूछते हैं मैं तुम्हारा बाप टीचर गुरू हूँ तुम्हारी सदगती करता हूँ फिर तुम्हारी दुरगती कौन करते हैं रावन दुरगती और सदगती का ये खेल है कोई मुझते हैं तो पूछ सकते हैं भक्ति मार्ग में प्रशन धेर उड़ते हैं ग्यान मार्ग में प्रशन की बात नहीं शास्त्रों में तो ये श्विबाबस से लेकर देवताओं की भी कितनी इगलानी कर दी है किसको भी छोड़ा नहीं है ये भी ड्रामा बना हुआ है फिर भी करेंगे बाप कहते हैं ये देवी देवताओं धर्म बहुत सुख देने वाला है फिर ये दुख नहीं रहेगा बाप तुम्हें कितना समझदार बनाते हैं ये लक्षमिनारण समझदार है तब तो विश्व के मालिक है बेसमझ तो विश्व के मालिक हो न सके पहले तो तुम काटे थे अब फूल बन रहे हो इसलिए बाबा भी गुलाब का फूल ले आते हैं ऐसा फूल बनना है खुद आकर फूलों का बगीचा बनाते हैं फिर रावन आता है काटों का जंगल बनाने कितना क्लियर है यह सब सिम्रन करना है एक को याद करने से उसमें सब आ जाता है बाप से वर्षा मिलता है यह बहुत भारी दौलत है शान्ती का भी वर्षा मिलता है क्योंकि शान्ती का सागर वही है लौकिक बाप की ऐसी महिमा कभ भी नहीं करेंगे श्री कृष्ण है सबसे प्यारा पहले पहले जनम ही उनका होता है इसलिए उनको सबसे जास्ती प्यार करते हैं बाप बच्चों को ही सारे घर का समाचार देते हैं बाप भी पक्का व्यापारी है कोई विर्ला ऐसा व्यापार करे होसल व्यापारी कोई बाप कहते हैं निरंतर याद करते रहो वर्सा मिल गया फिर याद करने की दरकार नहीं रहेगी लौकिक संबंद में बाप बुढ़ा हो जाता है तो कोई कोई बच्चे पिछाडी तक भी साहयक बनते हैं कोई तो मिलकियत मिली और उड़ा कर खलास कर देते हैं बाबा सब बात बनाया है गरीबी का साहुकारी का सब में अनुभवि है ड्रामा नुसार यह एक यी रत है यह कभी बदल नहीं सकता ड्रामा बना हुआ है इसमें कभी直接 हो नहीं सकती सब सब बातें होरसल और रिटेल में समझा कर फिर अंत में कह देते हैं मन मनाभव मध्याजीभव। मन मनाभव में सब आ जाता है। ये बहुत भारी खजाना है। उनसे जोली भड़ते हैं। अविनाशी ग्यान रत्न एक एक लाखों रुप्यों के हैं। तुम पदमा पदम भाग्ये शाली बनते हो। बाप तो खुशी ना खुशी दोनों से न्यारा है। साक्षी हो ड्रामा देख रहे हैं। तुम पार्ट बजाते हो। मैं पार्ट बजाते भी साक्षी हूँ। जनम मरण में नहीं आता हूँ। और तो कोई इन से छूट नहीं सकता। मोक्ष मिल न सके। यह अनादी बना बनाया ड्रामा है। यह भी वंडर्फुल है। छोटी सी आत्मा में सारा पार्ट भरा हुआ है। यह अविनाशी ड्रामा कभी विनाश को नहीं पाता। अच्छा मीठे मीठे सिकिल अधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का दिल वजान सिक्व प्रेम से सर्विसेबुल बच्चों को नमबरवार पुरुशार्थ नुसार याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस से धार्णा के लिए मुख्ये सार्थ पहली पुइंट जैसे बाप बच्चों पर वारी जाते हैं ऐसे तनमंधन सहीद एक बार बाप पर पूरा कुरबान जाकर 21 जन्मों का वर्सा लेना है। दूसरी पोइंट बाप जो अविनाशी अनमोल खजाना देते हैं उससे अपनी जोली सदा भरपूर रखनी हैं। सदा इसी खुशी वा नशे में रहना हैं कि हम पदमा पदम भाग्यशाली हैं। वर्दान ब्रहमन जीवन की प्रोपर्टी और पर्सनलिटी का अनुभव करने और कराने वली विशेस आत्मा भव। ब्रहमन जीवन की प्रोपर्टी और पर्सनलिटी का अनुभव करने और कराने वली विशेस आत्मा भव। बाप दद सभी ब्रहमन बच्चों को स्मृती दिलाते हैं कि ब्रहमन बने अहो भाग्ये। लेकिन ब्रहमन जीवन का वर्षा प्रोपर्टी संतुष्टता है और ब्रहमन जीवन की पर्सनलिटी प्रसन्नता हैं इस अनुभव से कभी वंचित नहीं रहना। अभिकारी हो जब दाता वर्दाता खुली दिल से प्राप्तियों का खजाना दे रहे हैं तो उसे अनुभव मिलाओ और औरों को भी अनुभवी बनाओ तब कहेंगे विशे सात्मा। स्लोगन लास्ट समय का सोचने के बजाए लास्ट सिती का सोचो अच्छा। ओम शान्ती बाबा ने बताया अपनी दिंचरिया में हर एक बेगे को दो कारियों की सेटिंग बहुत अच्छी तरह करनी है। कौन से वो दो कारिये हैं और क्या उनकी विधी है। जानने के लिए सुनते हैं आज का अव्यक्त ग्यानमोती। बाइब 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 बुक्ण